जिंदगी में सिचुएशंस का उतार चढ़ाव तो लगा ही रहता है। अब ना रुकेगी आपकी पढ़ाई, वेदांतु लाया है ऑनलाइन।
गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम अपना यूनिट वन स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें Equality के बारे में बताया गया है। ये आपकी पॉलिटिक्स की बुक है, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स। अब फर्स्ट चैप्टर में है Equality इन इंडियन डेमोक्रेसी। अब इंडियन डेमोक्रेसी में, इंडियन लोकतंत्र में कैसे Equality का पार्ट है, क्या पार्ट है जो रोल प्ले करती है Equality. अब this unit introduces the learner to the critical role of the equality in democracy with specific reference to India. इस यूनिट में जो विद्यार्थी है वो क्या चीज़ पढ़ेगा कि Equality का क्या रोल है हमारे लोकतंत्र में, किसी भी कंट्री के लोकतंत्र में Equality का क्या रोल होता है, और हम इस चैप्टर में स्पेसिफिक रेफरेंस देंगे इंडिया के ऊपर। The Constitution of India guarantees equality to all citizen. अब जो संविधान है इंडिया का, जो भारत का संविधान है, वो गारंटी करता है Equality टू ऑल सिटीजन, हर एक सिटीजन को Equality देने की गारंटी करता है। ओके, गारंटी मतलब आश्वासन देना, उसको आश्वस्त करना कि हम आपके साथ हैं, हम सबको इक्वल नज़र से देखते हैं। Despite this the daily lives of people in India are far from equal. अब इसके बावजूद, इसके होने पर भी, ये सब लॉज, ये सब, अ, चीज़ें होने पर भी, जो Equality एक कॉन्स्टिट्यूशन हमारा देता है, उसके बाद भी जो हमारे लाइफ में, जो नॉर्मल इंडिया में किसी भी पीपल की लाइफ को अगर ले लें हम, तो वहाँ पे Equality जो है वो बहुत दूर तक, दूर दूर तक उनके आसपास भी नहीं है।
Earlier discussions on equality in civics textbooks most often reiterated certain provisions of the Constitution without adequately considering the reality of these in people's life. अब बुक में जो पुरानी बुक्स होती थी उसमें Civics की जो टेक्स्ट बुक्स होती थी, नागरिक शास्त्र जिसको बोलते हैं, उसमें इक्वालिटी के बारे में बहुत सारी डिस्कशन हुई है, बट लेकिन तब भी जो कॉन्स्टिट्यूशन में अभी भी देखा जाए तो उसकी रियलिटी जो है वो लोगों की ज़िंदगी के साथ इतनी तरीके से अच्छे तरीके से नहीं बताई गई है कि लोगों के साथ रियलिटी में क्या हो रहा है वो चीज़ नहीं बताई गई है। बस ये बताया गया है उनकी बुक्स में कि इक्वालिटी क्या होती है। बट इस बुक में हम यही कंसीडर करेंगे, यही देखेंगे कि लोगों के साथ असलियत में क्या चीज़ें हो रही हैं और कैसे इक्वालिटी जो है वो, या कोई भी हम मुद्दा ले लें तो वो कैसे पार्ट प्ले कर रहा है लोगों के रियल लाइफ में। The unit adopts a different approach. ये जो यूनिट है, this unit it adopts a different approach. ये थोड़ी सी डिफरेंट अप्रोच हमें बताएगा, हमें बताएगा कि रियलिटी में लोग कैसे इक्वालिटी को ले रहे हैं या किसी भी चीज़ को ले रहे हैं असली लाइफ में। It discusses the need for equality through highlighting the inequalities that continues continued to be practiced and experienced by various communities. अब अलग-अलग समुदाय जो हैं, अलग-अलग जो, अ, लोग हैं, वो कैसे इस इक्वालिटी के टॉपिक को ले रहे हैं, कैसे उसको अभी भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और लोग उसको अभी भी एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो नीड ऑफ इक्वालिटी कैसे अब सबकी ज़रूरत है, नीड ऑफ इक्वालिटी क्या है और इनइक्वालिटीज़ जो कम्युनिटीज़ में हो रही हैं अभी भी और लोग एक्सपीरियंस भी कर रहे हैं, तो उसको किस तरह के, किस तरीके से उसके बारे में डिस्कशन की जाएगी कि लोगों में असली में क्या हो रही हैं चीज़ें जिसको कि प्रैक्टिस करना चाहिए और क्या नहीं हो रहा है। The first chapter introduces the learner to Kanta, Om Prakash Valmiki and the Ansaris, all of whom experience inequality in different ways. अब पहले चैप्टर में हम पढ़ेंगे, जो कि, अ, लर्नर पढ़ेगा कि कांता, ओम प्रकाश वाल्मीकि और अंसारीज सबके साथ अलग-अलग जो है इनइक्वालिटी के एक्सपीरियंस होते हैं और अलग-अलग तरीके से। It is through their experiences that we introduce the concept of dignity. अब उनके एक्सपीरियंस, जो उनके, जो उनके साथ चीज़ें हो रही हैं, उनके एक्सपीरियंस से ये सब पता चलेगा कि क्या-क्या इनइक्वालिटीज़ उनके साथ। अब उनके अनुभव से हमें ये पता चलेगा कि अलग-अलग तरह से क्या असमानताएँ हो रही हैं, क्या अलग-अलग तरह से इनइक्वालिटीज़ हो रही हैं। It is through their experiences that we introduce the concept of dignity. और उनके ही एक्सपीरियंस से, उनके ही अनुभव से हमें जो डिग्निटी है, जो किसी की गरिमा है, उसके चीज़ों का अनुभव, उसके चीज़ों को हम सामने लाएँगे, सबके परिचय देंगे।
The government's role in passing laws and instituting policies is discussed to show the commitment to the alleviation of existing inequalities is a major part of the work that governments undertake. Governments in undertake. The government, अब गवर्नमेंट का रोल क्या है इन कानूनों को और इन पॉलिसीज़ को, अब गवर्नमेंट का रोल क्या है इन इन कानूनों को पालने का और इन नीतियों को बनाने का, ठीक है। अब इस कैसे वो कानून पास करते हैं, कैसे लॉज पास होते हैं और कैसे पॉलिसीज़ जो हैं आपकी नीतियाँ जो हैं वो कैसे बनाई जाती हैं, इस, इस चैप्टर में आपको डिस्कस करेंगे। क्या डिस्कस करेंगे? गवर्नमेंट के रोल को। To show that commitment to the alleviation of existing inequalities. अब जो असमानताएं हो रही हैं उनको दूर करने के लिए क्या क्या चीज़ें की जा रही हैं, गवर्नमेंट क्या क्या चीज़ें कर रही है। The chapter also briefly introduces an issue of inequality in United States of America. अब ये जो चैप्टर है इसमें आपको थोड़ा सा अनइक्वालिटी का जो इशू है, असमानता का जो इशू है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, अमेरिका संयुक्त संयुक्त राष्ट्र जो है अमेरिका, उसके बारे में थोड़ा सा बताया गया है कि उसमें कैसे कैसे अनइक्वालिटीज़ को दिया जा रहा है और कैसे ये एक ग्लोबल फिनोमिना बन चुका है, ये एक विश्वव्यापी मुद्दा बन चुका है कि उन चीज़ों को कैसे डेमोक्रेटिक लोकतंत्र देश जो हैं, जितने भी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ जितनी भी हैं उनमें कैसे कैसे इसको प्रैक्टिस किया जा रहा है और क्या क्या चीज़ें जो हैं वहाँ पे देखने को मिल रही हैं, ठीक है, कौन कौन सी अनइक्वालिटीज़, कौन कौन सी इक्वालिटीज़ उनको मिल रही हैं, कौन कौन सी अनइक्वालिटीज़ उनके साथ हो रही हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन होगी। The second chapter of this unit is chapter nine of this book. अब सेकंड चैप्टर इस बुक का जो है वो है चैप्टर नाइन में, जो इस किताब में है। It ties together the main idea of inequality raised throughout the text. अब वो क्या करता है, इनइक्वालिटीज़ में जो भी चीज़ें आ रही हैं उसको इस उसको थोड़ा सा सामने लेके आएगा। जो भी उठाए गए हैं उनको अंतिम अध्याय में सीधा बांधा गया है, ठीक है। तो अलग-अलग जगह पे जो असमानताएं हो रही हैं उनको एक जगह पे इकट्ठा करके बताया हुआ है। A significant portion of the last chapter is devoted to discussing people's contribution to the fight for equality. और एक छोटा सा पोर्शन जो है, एक पोर्शन उन्होंने ये भी बताया हुआ है लास्ट चैप्टर में कि कैसे लोग जो हैं, कैसे डिस्कशन जो है, ये डिस्कस अब इस अध्याय का एक बड़ा अंश जो है, बड़ा पार्ट जो है, वो हमें लास्ट में बताया गया है कि कैसे समानता की लड़ाई जो है उसमें अलग-अलग लोगों के योगदान की बारे में बताया गया है। तो कैसे कैसे लोगों ने योगदान किया है इसको फाइट करने के लिए। This is achieved through focusing on one social movement as well as highlighting creative writing, songs, poems, ways through which people express their demand for equality. अब इसमें एग्जाम्पल देके इसमें हमें ये बताया गया है कि कैसे सामाजिक आंदोलन पर विशेष ध्यान दिया गया है और साथ ही उन जैसे कि कोई भी अपनी क्रिएटिविटी दिखाता है, कोई भी अपने रच, रचनात्मक तरीके दिखाता है, तो उन्होंने कौन-कौन से रचनात्मक तरीकों से इनइक्वालिटी को सामने लाया है लोगों के, जैसे कि कोई लिखता है, कोई गीत लिखता है, कोई कविताएं लिखता है, तो उन सब के माध्यम से उन्होंने लोगों के सामने मांग व्यक्त की है, उन्होंने लोगों के सामने अपना जो भी उनके आइडियाज़ हैं उनको सामने लेके आए हैं। Both chapters aim to help the learner understand that equality and democracy are dynamic and not static concepts. अब ये दोनों चैप्टर जो हैं, दोनों अध्याय जो हैं, इनमें हमें विद्यार्थियों को ये समझाने की मदद करनी की गई है कि कैसे समानता और लोकतंत्र जो है वो अवधारणाएं गणितमान हैं, स्थिर नहीं, मतलब वो चलती जाती हैं, वो एक जगह पे रुकी नहीं हुई हैं। कैसे चलती जाती हैं? जैसे गवर्नमेंट जो है वो आ, कुछ चीज़ों को, जैसे टाइम चेंज होता है, कोई नई नई चीज़ें, नई नई समस्याएं सामने आती हैं, तो उसके मुताबिक नए नए लॉज, नई नई पॉलिसीज़ आपको लगानी पड़ती हैं और उसी तरीके से जो है इक्वालिटी जो है वो सामने आती है। उसी तरीके से जो है इक्वालिटी के कंसेप्ट भी जो है वो सबके सामने आ जाते हैं। This dynamism is reflected in the government's passing of new laws and programs. ये जो डायनामिज्म है, ये जो चेंजेस हैं जो गवर्नमेंट लाती है, वो कैसे लाती है? न्यू लॉज और प्रोग्राम्स बना के। In people's movement around various social and economic issues, और कैसे लोगों की जो मूवमेंट है वो सोशल और इकोनॉमिक इश्यूज़ की तरफ चल रही हैं, कैसे वो उनकी मूवमेंट हो रही है, उसी मुताबिक उनके लॉज और पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, प्रोग्राम्स बनाए जाते हैं। Kanta, Om Prakash, the Ansaris and the Tawa Matsya Sangh all have diverse local equivalents. अब कांता, ओम प्रकाश अंसारी दंपति, और और तवा मत्स्य संघ जो है, इन सभी के अनुभव जैसे ही अलग अलग स्थानों के अनुभव पर जगह हर जगह मौजूद होंगे। जो इनकी एक्सपीरियंसेस हैं वो हर जगह पे आपको देखने को मिलेंगे इसमें। Local situations should be used as a practical reference to make the discussion on underlying concept more relevant and appropriate. अब ये जो कंसेप्ट है इसको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझने के लिए, उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से देखने के लिए आपको अपने आसपास के लोगों को देखना पड़ेगा, आपके आसपास कैसी चीज़ें हो रही हैं, कैसे अनइक्वालिटी प्रैक्टिस की जा रही है और क्या-क्या चीज़ें हैं जिसमें आपको इक्वालिटी मिल रही है। A discussion on equality is in the classroom requires empathy as well as firm commitment on the teacher's part to ensuring that the dignity of lear-, all learners be respected. अब इसमें थोड़ा सा टीचर्स के लिए ये जो बताया गया है वो टीचर्स अपने ध्यान में रखेंगे कि इनइक्वालिटी जो है उसको प्रैक्टिस नहीं करना है, सबको इक्वल नज़र से देख के इसको इम्पार्ट करना है ताकि किसी की भी डिग्निटी लूज ना हो। अब चैप्टर स्टार्ट है On Equality. India is a democracy. अब भारत क्या है? एक लोकतांत्रिक देश है, एक लोकतंत्र है। In the class six book, हमने क्लास सिक्स बुक में ये पढ़ा था, we looked at the key elements of the democratic government. हमने की एलिमेंट्स पढ़े थे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के, जो मेन मेन एलिमेंट्स थे हमने उनको पढ़ा था। These includes people's participation, the resolution of conflict and equality and justice. इसमें क्या-क्या चीज़ें मौजूद थी? इसमें उन्होंने लोगों की पार्टिसिपेशन बताई थी, लोगों का क्या भाग है उसमें, कैसे लोग एक रोल प्ले करते हैं, वो चीज़ बताया गया था। फिर संघर्षों के बारे में बताया गया था, कैसे संघर्षों को एक समाधान, एक शांतिपूर्वक समाधान बनाया गया था। कोई भी संघर्ष का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से किया जा सकता है। फिर समानता और न्याय के बारे में बताया गया, कैसे इक्वालिटी और जस्टिस जो है वो, अ, किसी के सामने आती है। Equality is a key feature of democracy and influences all aspects of its functioning. अब जो समानता है, जो इक्वालिटी है, वो एक की फीचर है, वो एक बहुत ही प्रमुख फीचर है किसी भी चीज़ का, ठीक है। वो एक प्रमुख, अ, मुख्य विशेषता बताता है किसी चीज़ की, किसकी? डेमोक्रेसी की एक मुख्य विशेषता है, किसी भी लोकतंत्र की एक मुख्य विशेषता है कि सबको इक्वल बना के रखना है। And influences all aspects of its functioning, और वो कैसे काम कर रही है डेमोक्रेसी, वो इक्वालिटी पे ही पूरी तरह से डिपेंडेंट होती है। In this chapter we will read more about equality. हम इस चैप्टर में इक्वालिटी के बारे में और ज़्यादा पढ़ेंगे। What it is, क्या है equality, why it is important in the democracy, क्यों ये डेमोक्रेसी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, And whether or not whether or not everyone is equal in India, और क्या इंडिया में सारे इक्वल हैं या नहीं हैं। Let's begin by looking at Kanta story. हम सबसे पहले कांता की स्टोरी के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। क्या है कांता की story? Isn't it good Sujata that we can all vote as equal citizens of our country. अब सुजाता, अब ये बोल रही है कांता सुजाता को कि ये इलेक्शन का दिन होता है, ये दोनों वोट डालने के लिए जाते हैं। वहाँ पे कांता सुजाता से कहती है कि ये कितना अच्छा दिन है कि जब सारे के सारे इक्वल तरीके से खड़े हैं लाइन में और सारे इक्वल तरीके से वोट डाल रहे हैं, सारे जो नागरिक हैं वो इक्वल हैं। Isn't it good Sujata that we all we can all vote as equal citizens of our country? Even Jain साहब is standing in the line with us. अब वो कहती है कि जैन साहब भी देखिए वो हमारे साथ ही लाइन में खड़े हैं। यस, अब सुजाता इसमें बोलती है हाँ। Go on Kanta, it's your turn now. अब सुजाता उसको कहती है कि कांता जाओ, अब आपकी बारी आ चुकी है। I will vote for the candidate who has promise to bring pipe water to our area. अब वो कहती है कि मैं उसके लिए वोट दूंगी जिसने हमारे एरिया में पानी की पाइप लाने का वादा किया है, जिसने प्रॉमिस किया है कि वो हमारे एरिया में पानी, पानी की समस्या को ख़त्म करेगा। Will see you later Kanta. अब थोड़ी देर के बाद साहब जी कहते हैं कांता को कि हम आपको थोड़ी देर बाद देखेंगे। यस नमस्ते साहब। अब वो जाते हुए उसको बोलती है जी हाँ नमस्ते साहब। Gudiya has been running fever and I have to take her on the hospital to the hospital. अब वो बोल रही है कि गुड़िया जो है उसको फीवर हो चुका है और मुझे उसको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ेगा। But I will have to finish the work as Sahab's house first. मुझे पहले साहब के घर पे काम ख़त्म करना पड़ेगा, तभी मेरे को थोड़े से पैसे मिलेंगे। And ask for some advance, और मैं उनसे थोड़ा सा एडवांस मांग सकूंगी। एट होम, जब वो घर पे पहुंचती है, here have some of this. अब वो बच्ची को बोलती है ये लो कुछ खा लो, you will कुछ पी लो, you will feel better, आप थोड़ा सा अच्छा फील करोगे, अच्छा महसूस करोगे। And when I get back in the evening will go to the hospital, okay. अब वो बोलती है कि जब मैं शाम को आ जाऊंगी फिर हम हॉस्पिटल में चलेंगे। उसके बाद it's no wonder that Gudiya falls ill often, the basti is never cleaned. अब ये कोई हैरानगी की बात नहीं थी कि जो गुड़िया थी जो बार बार बीमार हो रही थी, तो वो बीमार होना उसका कारण जो था वो मेन था कि उनकी जो गली थी वो क्या थी, क्लीन नहीं रहती थी, गंदी रहती थी, और जिसकी वजह से बीमारी, आपको पता है गंदगी हो तो बीमारी जो है वो फैलती है, तो बीमारी फैले जा रही थी।
Make sure to do the corners properly. अब मालिक उसको बोलता है, मालकिन उसको बोलती है जी कॉर्नर हैं, जो कोने हैं, उनको अच्छे तरीके से साफ करना। Here's your advance Kanta, but do not make a habit of it. No madam. अब वो बोलती है, मालकिन उसको बोलती है ये लो अपना एडवांस और इसको अपनी हैबिट मत बनाना। और वो बोलती है नो मैडम। अब उस इवनिंग को जस्ट फ्यू मोर मिनट्स बेटी, अब वो उसको बोलती है कि थोड़ा और टाइम लग जाएगा, थोड़े और मिनट लग जाएंगे, वेट करो। Jain madam and Jain साहब may stand in line to vote but they never have to do it when their children are sick. अब वो बोलती है कि बेशक उनको वोट डालने के लिए एक साथ, मतलब एक साथ सारे लाइन में खड़े थे, लेकिन अगर हमें कहीं पे उनके बच्चों को, अगर उनके बच्चे बीमार हो जाते हैं तो उनको लाइन में खड़ा नहीं होना पड़ता हमारी तरह, जैसे हम लाइन में खड़े होते हैं उनको खड़ा नहीं होना पड़ता, वो डायरेक्ट अंदर चले जाते हैं। Do you think Kanta has enough reason to doubt whether she really is equal? List three reasons from the story above that might make her feel like this. अब उसने कहा क्या आपको लगता है कि कांता के पास ये अनफ रीज़न था, एक अच्छा रीज़न था एक उसको बताने के लिए कि आप इक्वल हैं या नहीं? उसके जो दिमाग में जो ये क्वेश्चन आया, जो उसके दिमाग में डाउट आया कि हम सब इक्वल हैं या नहीं, क्या वो अच्छा रीज़न था? आपको तीन रीज़न लिख रहे हैं इस स्टोरी से, उसको क्यों ऐसा लगता है कि जो Equality है वो उसके लिए नहीं है, हर जगह पे लोग इक्वल नहीं हैं, उसके दिमाग में ऐसा क्यों आया, ये आपको क्वेश्चन करना है। Now equal rights to vote. The story above begins with Kanta standing in the line to cast her vote. अब ये स्टोरी स्टार्ट होती है कि कांता लाइन में खड़ी होती है वोट डालने के लिए। Look again at the various people who are standing in line with her. आप देखिए कैसे लाइन में कितने सारे लोग वहाँ पे खड़े होते हैं। Kanta recognises her employer Ashok Jain and Chhote Lal. अब कांता जो है उसके जो एम्प्लॉयर हैं, उसके जो मालिक हैं जिन्होंने उनको काम पे रखा है, अशोक जैन और छोटे लाल, उनको पहचान लेती है। हर नेबर, हर नेबर जो उनके नेबर थे, उसके एम्प्लॉयर छोटे लाल, उसके एम्प्लॉयर अशोक जैन और छोटे लाल जो कि उसका नेबर होते हैं। In a democratic country like India, all adults irrespective of what religion they belong to. अब एक लोकतांत्रिक देश में जैसे कि इंडिया है, जैसे कि भारत है, all adults irrespective of what religion they belong to, सारे के सारे एडल्ट्स जो हैं, जो बड़े हो चुके हैं, अठारह साल से ऊपर के हैं, irrespective of what their religion are, जिनका उनके रिलीजन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन सा रिलीजन है उनका, How much education they have had, क्या एजुकेशन की क्वालिफिकेशन है उनकी, व्हाट कास्ट दे आर, उनकी कास्ट क्या है, और whether they are rich और पुअर are allowed to vote, क्या वो अमीर हो या गरीब हो, उन सबको वोट देने का हक है। This as you have already read in the chapter six, ये आपने चैप्टर सिक्स में पहले भी, क्लास सिक्स में पहले भी पढ़ा है कि वेदर कोई भी इंसान पढ़ा लिखा हो या ना हो, किसी भी रिलीजन का हो, किसी भी कास्ट का हो, रिच हो या पुअर हो, सारे एक ही समान होते हैं। जब वोट देने की बारी आती है, जब वोटिंग की बारी आती है, सब एक जैसे हैं, सबका वोट महत्वपूर्ण होता है। The idea of sorry as you have already read in the class six book is called universal adult franchise, और इसको हम बोलते हैं universal adult franchise, and is an essential aspect of all democracies. और ये सारी की सारी जितनी भी लोकतांत्रिक लोकतंत्र होते हैं उसकी ये डेमोक्रेटिक, उसकी ये एसेंशियल एस्पेक्ट है, उसका ये महत्वपूर्ण भाग है, और इसको बोलते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। मतलब हर इंसान का एक इक्वल मताधिकार है, मत मत होता है वोट देना, वोट देने का ही कोई इक्वल अधिकार है। The idea of adult universal adult franchise is based on the idea of equality. अब ये जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का आइडिया है ये किस पे बेस्ड है? Equality पे, because it states that every adult in a country irrespective of their wealth and communities she belongs to has one vote. वो ये बोलते हैं कि इसके बावजूद कि कोई पढ़ा है या लिख पढ़ा लिखा है या नहीं है, किसी के पास पैसे हैं या नहीं है, किस कास्ट का है, कोई भी एडल्ट जो है वो वोट डाल सकता है। वो ही हो, शी हो, किसी कम्युनिटी का हो, किसी कोई भी वेल्थ हो उसकी, किसी भी कास्ट का हो, तो सबके लिए एक ही मताधिकार है, सबके लिए एक ही वोट डालने का हक है, उसका एक ही वोट होता है। Kanta is expected to vote and happy that she is equal to all. अब कांता जो है एक्सपेक्ट करती है वोट करने के लिए और वो खुश है कि वो क्या है, इक्वल है सबके लिए, equal to all of the others because each of them has one vote. वो इक्वल महसूस करती है अपना सबके बीच में कि सबके साथ साथ उसका भी एक ही वोट है और बाकी वालों का भी एक ही वोट है। But as her days goes out, जैसे जैसे उसका दिन बीतता है, Kanta becomes less certain about what this equality really means. अब कांता जो है वो लेस सर्टन हो जाती है, वो थोड़ा सा आ, अपने आप को कम आंकने लगती है कि कैसे जो है इन कैसे जो Equality है वो असली में उसका क्या मतलब है।
कांता ये देखती है कि क्या सच में हमें इक्वल माना जाता है, क्या हम सच में इक्वल हैं हर जगह पे। What is it that makes Kanta unsure. अब ये ऐसा क्या होता है कि जिससे कांता जो है उसकी श्योरिटी ख़त्म हो जाती है, उसको जो है शक आने लगता है दिमाग में। Let's take a look at the day in her life. अब हम उसके एक दिन, उसके पूरे दिन की तरफ देखते हैं कि उसकी ज़िंदगी में क्या हो रहा था। She lives in a slum, वो एक स्लम में रहती है जहाँ पे झोंपड़पट्टी में रहती है। And has a drain behind her house, और उसके घर के पीछे एक नाली है। Her daughter is sick but she can not take the day off from work. उसकी बेटी बीमार होती है लेकिन वो छुट्टी नहीं ले सकती अपने काम से, because she needs to borrow money from her employer, क्योंकि उसको अपने मालिकों से पैसे चाहिए होते हैं, उनसे उधार लेना पड़ता है उसको जाने के लिए। Because she is like a daily wager, वो जो डेली का उसको मिलेगा वो उसी तरीके से काम करती है। To take her child to the doctor, अब वो उनसे उधार लेगी उसके बाद ही वो अपनी बच्ची को डॉक्टर के पास लेके जा सकती है। Her job as a domestic help tires her out, अब उसकी जो जॉब है एक डोमेस्टिक हेल्प की तरह उसको क्या करती है, बिल्कुल थका देती है। And finally she ends her day by again standing in a long line, और उसका जो एंड होता है दिन का, दिन का जो ख़त्म होता है वो कैसे ख़त्म होता है, एक लंबी सी लाइन में खड़े होके। This line in front of the government hospital, और ये जो लाइन है ये कहाँ पे है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में उसको खड़े होना पड़ता है एक लंबी सी लाइन में। Is unlike the one in the morning, अब जैसे सुबह वो एक वोटिंग के लिए लाइन में खड़ी थी ये उससे बिल्कुल अलग है। Because most of the people standing in it are poor, जो कि लोग इसमें खड़े होते हैं इस लाइन में, क्योंकि उसमें सारे के सारे मोस्ट ऑफ द पीपल जो है, ज़्यादातर जो लोग हैं वो कौन थे, गरीब लोग होते हैं जो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल के सामने लाइन लगा के खड़े होते हैं इलाज के लिए। अदर काइंड्स ऑफ इक्वालिटी, अब और कौन सी काइंड्स ऑफ इक्वालिटीज़ हैं जो कि गवर्नमेंट में है।
Kanta is one of many people who lives in democratic India. अब कांता एक उन लोगों में से, बहुत सारे ऐसे लोगों में से एक है जो कि हमारी डेमोक्रेटिक इंडिया में, हमारे लोकतंत्र भारत में रहते हैं। And who have the right to vote but whose daily living and working conditions are far from equal. जो कि जिनको राइट टू वोट मिलता है, वोट डालने का हक मिलता है, बट लेकिन उनकी जो दिन की, पूरे दिन की डेली लिविंग है, जो उनकी दैनिक लिविंग है और वर्किंग है, वो जो कंडीशंस हैं वो इक्वल से बहुत दूर हैं, इक्वालिटी उनके आसपास भी नहीं है। अपार्ट फ्रॉम बीइंग पुअर, गरीब होने के बाद और क्या है, people in India experience inequalities in different ways. अब सिर्फ गरीबी ही जो है वो उनको इनइक्वालिटी इनइक्वालिटी नहीं देती है, सिर्फ उनको इनइक्वालिटी का एक्सपीरियंस जो है वो सिर्फ गरीबी से ही नहीं है। Let us see what this means by reading the two stories given below. अब हम दो और स्टोरीज पढ़ेंगे और उसके देखेंगे कि सिर्फ एक गरीबी नहीं है जो ये पार्ट प्ले करती है इनइक्वालिटी का, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि इनइक्वालिटी को प्रैक्टिस करते हैं, इनइक्वालिटी का एक्सपीरियंस करते हैं, और भी लोग हैं ऐसे। Each of these is based on real incidents in people's life. अब ये जो स्टोरीज़ हैं ये क्या है, रियल इंसिडेंट है लोगों के, जो uh, कुछ लोग इसके साथ अपने रियल इंसिडेंट भी जोड़ सकते हैं क्योंकि असली में ये होता है। Reflects the different kinds of inequalities that exist in India. इसमें थोड़ी सी डिफरेंट काइंड्स ऑफ इनइक्वालिटीज़ दिखा गई दिखाई गई हैं जो कि भारत में होती हैं। One of the more common one of the more common forms of inequality in India is the caste system. जो मोस्ट कॉमन फॉर्म है, जो मोर कॉमन फॉर्म है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की जाती है जो भारत में, वो कौन सी है? कास्ट सिस्टम, कि इसकी कास्ट क्या है। If you live in rural India, अगर हम किसी गांव में रहते हैं, गांव के किसी पार्ट में रहते हैं इंडिया के, your caste identity is something that you probably learned और एक्सपीरियंस्ड वेरी यंग। अब जो ये कास्ट की आइडेंटिटी होती है, क्या कास्ट है आपकी, ये जो ऐसी चीज़ है जो कि आपको गांव में छोटे होते ही थोड़े से आप थोड़े से आपको होश आ जाता है तो उसके बाद ही आपको सिखा दिया जाता है कि इसकी ये जात है, इसकी ये जात है, इसकी ये जात है, एंड आपको उसके ऊपर बताया जाता है कि आपको सतर्क रहना है, आपको ये चीज़ों को देखना है। तो ये जात को देखा जाता है उसमें। But just look at these matrimonial matrimonials shown from a uh, from a leading English newspaper and you will see how important the issue of caste continues to be in the mind of highly educated urban Indians. अब हम थोड़ी सी इन्होंने कटिंग्स लगाई हुई हैं, थोड़ी सी मैट्रिमोनियल्स की ऐड हैं, जब शादी कराने की ऐड होती हैं तो वो थोड़ी सी उन्होंने दिखाई गई हैं, तो कैसे इंग्लिश के न्यूज़पेपर में लीडिंग इंग्लिश न्यूज़पेपर हैं, उनमें से ये काट के लगाई हुई है। तो कैसे वो कम्युनिटी को एक अलग से उन्होंने शो किया हुआ है, कैसे वो पढ़े लिखे लोग जो हैं वो अपनी कास्ट को भी बीच में चेक करते हैं। तो कैसे उनके माइंड जो है लोगों का जो कि पढ़े लिखे हैं वो भी इसमें जो शहरों में रहते हैं कैसे देखते हैं। एग्जाम्पल देख लीजिए जो आप एग्जाम्पल देख लीजिए जो आपको दी गई है। Alliance invited for 32 M M S 5 inch 5 feet 4 inch fair beautiful girl working in IT company Mumbai from BE MBA boy working in Mumbai abroad from 12th indus-, uh, IT industry, caste no bar. आपने देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कास्ट नो बार, और उसके बाद में लिखा है S C S T excuse send B H P must. तो अगर आप लिख रहे हैं कास्ट नो बार और उसके बाद में आप लिख रहे हैं S C S T excuse, माफ़ करिए, तो मतलब आप क्या लिखना चाहते हैं इसमें, आप खुद देखिए। एक पढ़े लिखे इंसान की ये एक उन्होंने ऐड दी गई है। Prof, professor qualified beautiful tall girl for, for Gupta boy 28 years 6 feet C A working in this. उन्होंने खुद ही उनको गुप्ता बॉय बता दिया गया है। अब देखिए कैसे कास्ट को उन्होंने शो किया है सबके सामने। तमिल ब्राह्मण अयंगर ग्रूम, तो इन्होंने ब्राह्मण, तो अब देखिए कास्ट को किस तरीके से उन्होंने रिफ्लेक्ट किया है और खुद ही उन्होंने उसको डिफरेंशिएट कर दिया है, जबकि वो इतने पढ़े लिखे भी हैं। One of the, uh, sorry, now let us read a story about the experiences of the Dalit child attending school. अब हम थोड़ा सा एक्सपीरियंस देखेंगे दलित चाइल्ड के, उसके बारे में पढ़ेंगे कि दलित चाइल्ड जो कि स्कूल में जाता है वो क्या चीज़ें एक्सपीरियंस करता है, उसकी स्टोरी देखते हैं। You have already read about Dalits in class six book. हमने क्लास सिक्स की बुक में दलित्स के बारे में पढ़ा था, हमने उनके बारे में थोड़ा सा देखा था कि क्या होते हैं Dalits. Dalit is a term that the so called lower caste use to address themselves. अब दलित एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसी टर्म है जो कि लो कास्ट के लोग जो होते हैं वो अपने लिए यूज़ करते हैं। जो लोअर कास्ट के हैं वो अपने आप को एड्रेस करने के लिए दलित शब्द का इस्तेमाल करते हैं।
दलित मीन्स ब्रोकन, दलित का मतलब होता है ब्रोकन, टूटा हुआ। And by using this word lower caste are pointing to how they were. अब इस वर्ड को यूज़ करके जो लोअर कास्ट के हैं, जो निचली जाति के हैं, वो क्या करते हैं, पॉइंट करते हैं कि वो क्या थे, एंड कॉन्टिन्यूज टू बी, और क्या अभी भी उनको समझा जा रहा है, एंड सीरियसली डिस्क्रिमिनेटेड अगेंस्ट, और अपने आप को डिस्क्रिमिनेट करते हैं इसके लिए। ओम प्रकाश वाल्मीकि, ओम प्रकाश वाल्मीकि कोई थे, एक बंदा, एक इंसान है जो कि 1950 से 2013 तक थे। Is a famous Dalit writer. जो ओम प्रकाश वाल्मीकि थे 1950 से 2013 तक जिनका लाइफ स्पैन था, वो फेमस दलित राइटर थे, लेखक थे दलितों के। इन हिज ऑटोबायोग्राफी, उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है जूठन। किसने लिखी है? ओम प्रकाश वाल्मीकि ने ऑटोबायोग्राफी लिखी है जूठन, एक बुक है उनकी, जिसमें उन्होंने लिखा है I had to sit away from the others in the class. वो बोलते हैं कि क्लास में जितने लोग बैठे हुए होते हैं मुझे उनसे अलग बैठना पड़ता है। And that too on the floor, बाकी वाले ऊपर बैठे होते हैं और मुझे नीचे बैठना पड़ता है वहाँ पे। The mat ran out before reaching the spot I sat on. और जिस मैट पे सारे बैठते थे उस मैट वो ख़त्म हो जाता था जब तक मेरे बैठने की बारी आती थी। Sometimes I would have to sit way behind everybody, और कुछ कभी-कभी जो है मुझे बहुत पीछे बैठना पड़ता था सबसे, राइट नियर द डोर, बिल्कुल दरवाजे के पास। Sometimes they would beat me without any reason, और कभी-कभी मेरे को वो जो क्लास में बाकी वाले पढ़ते थे वो मुझे मारा करते थे बिना किसी रीज़न के। When he was in class fourth, जब वो क्लास फोर्थ में था, the headmaster asked Om Prakash to sweep the school. जो हेडमास्टर था उसने ओम प्रकाश को कहा स्कूल साफ करने के लिए, सफाई करने के लिए, एंड द प्लेग्राउंड, और प्लेग्राउंड में भी झाड़ू मारने के लिए, स्कूल में और प्लेग्राउंड में झाड़ू मारने के लिए कहा। He writes the playground was very larger than my small physique.
वो बोलता है उसकी फिज़ीक बड़ी छोटी सी थी जो कि हैंडल नहीं कर सकती थी, लेकिन प्लेग्राउंड उसके लिए बहुत बड़ा था। My physique could handle and in cleaning it, और उसको साफ़ करने में बहुत बड़ा लग रहा था क्योंकि वो छोटा था फोर्थ क्लास में। My back began to ache, मेरी पीठ में दर्द होने लगा था झाड़ू मारते मारते। My face was covered with dust, मेरा चेहरा जो है वो धूल से पूरा भर गया था। Dust had gone inside my mouth, जो डस्ट है, जो धूल है, वो मेरे मुंह में चली गई थी। The other children in my class were studying, जो बाकी बच्चे थे क्लास में वो पढ़ रहे थे। एंड I was sweeping, और मैं क्या कर रहा था, सफाई कर रहा था, मैं झाड़ू मार रहा था। Headmaster was sitting in his room and watching me. Headmaster जो है वो अपने कमरे में बैठा हुआ था और मुझे देख रहा था। I was not even allowed to get a drink of water, मुझे अलाउड नहीं था कि मैं पानी का एक घूंट भी पीऊँ। I swept the whole day from the doors and windows of the school rooms. मैंने पूरे दिन वहाँ पे झाड़ू किया, डोर से लेके विंडोज़ तक स्कूल के रूम की। The eyes of the teacher and the boys saw this spectacle, और टीचर्स की, अध्यापकों की आंखों में और बच्चों की आंखों ने ये सारा नज़ारा देखा। Om Prakash was made to sweep the school and the playground for the next couple of days. अब ओम प्रकाश को आ, सफाई करने के लिए लगाया गया पूरे स्कूल की और प्लेग्राउंड की कुछ और दिनों के लिए। This only came to an end when his father, who happened to be passing by, saw his son sweeping. और ये एंड तब हुआ, ये ख़त्म तब हुआ जब उसके पिता ने उसको वहाँ पे झाड़ू लगाते हुए देखा, अपने बेटे को वहाँ से गुजर रहे थे और उन्होंने झाड़ू लगाते हुए देखा, तो वो उसको फिर उसके बाद ख़त्म हुआ। He confronted the teachers and then walking away from the school holding Om Prakash hand, he said loudly to all of them to hear. उसने सारे टीचर्स को कन्फ्रंट किया, उनसे पूछा, उनसे देखा, बोला कि ये क्या कर रहे हैं आप। वहाँ से स्कूल से जाते हुए ओम प्रकाश का हाथ पकड़ते उसने ज़ोर से कहा कि ताकि सारे के सारे ये सुन सकें, you are a teacher so I am leaving now. वो बोलते हैं कि आप एक शिक्षक हैं, मैं इस समय जा रहा हूँ, but remember this much master. वो बोलता है मास्टर जी ये याद रखिएगा, he will study right here, वो यहीं पे पढ़ेगा।
इन दिस स्कूल, और इसी स्कूल में। एंड नॉट जस्ट हिम, सिर्फ वही नहीं, but there were there will be more coming after him, और बहुत सारे आएंगे जो यहीं पे ये काम करेंगे, यहीं पे पढ़ेंगे। The second story is based on an incident that took place in one of the India's largest cities. दूसरा इंसिडेंट जो है वो आ, कैसे इंडिया की एक बहुत बड़ी सिटी में हुआ, larger one of the largest city में हुआ है। Is common practice in most part of the country, जो कि मोस्ट पार्ट ऑफ कंट्री देश के बाकी भागों में भी प्रैक्टिस किया जाता है। It is a story about Mister and Mrs Ansari who were looking to rent an apartment in the city. ये जो स्टोरी है ये मिस्टर और मिसी अंसा मिसिस अंसारी की है, जो कि रेंट के लिए, किराए पे रहने के लिए घर ढूंढ रहे होते हैं एक सिटी में। They had the money and so paying the rent was no problem. उनके पास पैसा था इसलिए उनको रेंट पे करना कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी उनके लिए। They went to a property dealer to for help to find a place. अब वो एक प्रॉपर्टी डीलर के पास जाते हैं कि वो उनकी हेल्प कर सके घर ढूंढने में रेंट के लिए। The dealer inform them that he knew about quite a few apartments that were available for rent. अब डीलर उनको कहता है कि वो कुछ अपार्टमेंट्स को जानता है, कुछ घरों, कुछ अपार्टमेंट्स हैं, कुछ रूम्स हैं जहाँ पे वो उनको लेके जा सकता है रेंट पे, जो हैं अभी देने के लिए कुछ लोग कह रहे हैं उसको। They visited the first apartment, वो पहले अपार्टमेंट में जाते हैं and the Ansaris liked it very much. Ansaris को वो बहुत अच्छा लगता है and they decided to take it, और वो उसको वहीं पे रहना चाहते हैं। However when the landlady found out their names, जब लैंड लेडी जो थी, जो कि उसके मालिक थे, मकान मालिक थे, मकान मालिकिन को जब उनके नाम के बारे में पता चला, she made an excuse, उसने एक बहाना बना दिया about how she could not rent the house to someone who ate meat. उन्होंने एक बहाना बना दिया कि वो घर उनको नहीं देना चाहते जो कि मीट खाते हों। But the building did not have any non vegetarian residents, और उन्होंने ये कहा कि बिल्डिंग में कोई भी नॉन वेजिटेरियन रेजिडेंट नहीं है। Both the Ansaris and the property dealers were surprised. Ansaris और जो प्रॉपर्टी डीलर थे वो दोनों सरप्राइज हो गए because they could smell fish being cooked in the neighbour's house, और क्योंकि उनको फिश की स्मेल आ रही होती है जो कि उनके नेबर में ही बन रही होती है, उनके बिल्कुल पड़ोस में बन रही होती है। The same excuse was repeated in the second and the third apartment.
सेकंड और थर्ड अपार्टमेंट में, दूसरे और तीसरे अपार्टमेंट में जब वो जाते हैं तो वहाँ पे भी सेम यही बहाना मारा गया। Finally the property dealer told them that they might want to change their names and call them themselves Mr. and Mrs. Kumar. अब प्रॉपर्टी डीलर उनको कहता है कि आपको अपने नाम बदलने पड़ेंगे और मिस्टर और मिसिस कुमार बताना पड़ेगा अगर आपको प्रॉपर्टी चाहिए रहने के लिए, अगर आपको घर चाहिए रहने के लिए। The Ansaris were reluctant to do this. Ansaris ये चीज़ नहीं करना चाहते थे। And decided to look some more, इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि हम कुछ और घर देखेंगे। In the end it took a whole month of looking at apartments before they found a line landlady who was willing to give them a place on rent. इनको पूरा महीना लग गया घर देखने में, घर देखते रहे और लास्ट में उनको एक लैंड लेडी मिली, एक मकान मालिकिन मिली जो कि उनको रखने के लिए तैयार थी। अब कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो इसके साथ साथ में चल रहे हैं, वो भी देख लीजिए। Why do you think Om Prakash Valmiki was being treated unequal by his teacher and his classmates? ऐसा क्यों हो रहा था कि ओम प्रकाश वाल्मीकि को ट्रीट किया जा रहा था अनइक्वली, उसको इक्वली ट्रीट नहीं किया जा रहा था उसके टीचर से और उसके क्लासमेट से, ऐसा क्यों हो रहा था उसके साथ? Imagine yourself as Om Prakash Valmiki and write 4 lines about how you, you would feel if you were in the same situation as him. आप अपने आप को ओम प्रकाश वाल्मीकि की जगह रखिए और 4 लाइनें बताइए कि आप कैसा फील करेंगे अगर आप ओम प्रकाश वाल्मीकि की जगह पे होते तो आप उस सिचुएशन में कैसा फील करेंगे, कि आपके दिमाग में क्या-क्या चीज़ें चलेंगी, वो आपको 4 लाइनें लिखनी है। इसके बाद में एक और क्वेश्चन है, why do you think the Ansaris were being treated unequal. आपको ऐसा क्यों लगता है कि अंसारीज को अनइक्वली ट्रीट किया जा रहा था, उनको इक्वली ट्रीट नहीं किया जा रहा था? Why would you do if, what would you do if you were in the Ansari's position. आप क्या करते अगर आप अंसारी की पोजीशन में होते and could not find a place to live, अगर आपको जगह नहीं मिल रही होती रहने के लिए तो आप क्या करते उनकी जगह? Because some people did not want to live next to you, क्योंकि कुछ लोग आपके साथ में, आपके आसपास नहीं रहना चाहते, तो आपको क्या करना चाहिए?
Because of the religion you practice, आपके रिलीजन की वजह से अगर कोई हैम्पर हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, आपको इसके बारे में भी लिखना है। ये दो या तीन क्वेश्चन है जो साथ में ही चल रहे हैं, वो आपको इसके बारे में लिखना है। और आज के लिए आप इतना ही रखिए, इस चीज़ को अच्छे से देखिए, इसको समझिए, फिर इसके बारे में लिखिए आप। ओके, तो आज इतना ही है। इसके नोट्स देख लीजिए, क्या-क्या नोट्स इसमें से बनेंगे, आपको ध्यान से इसको पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ें अनइक्वालिटी की आ रही हैं, कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं, आपको उसके बारे में लिखना है। ओके, तो आज के लिए इतना ही बच्चों, थैंक यू।